हेलो दोस्तों, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत। मैं आपके अपने चैनल Aim Education Safar पर आशा करता हूं सभी लोग ठीक होंगे, अपने अध्ययन कार्य में जुटे होंगे। दोस्तों आज का मेरा टॉपिक है प्राचीन भारत के इतिहास में सिंधु घाटी सभ्यता। एग्जाम की दृष्टि से ये छपने वाला टॉपिक है, यहाँ से हर वनडे एग्जाम में एक या दो क्वेश्चन आते हैं। दोस्तों सिंधु घाटी सभ्यता का जिस तरीके से मैं आपको पढ़ा रहा हूँ वो टोटल यूपीएससी, पीसीएस, आप किसी भी राज्य का पीसीएस का एग्जाम दीजिए तो आपको मेरे मेरे जो वीडियो हैं उनसे एक से दो क्वेश्चन आपको निश्चित मिल जाएंगे। दोस्तों मैं अब तक लगभग पांच वीडियो बना चुका हूं, जिसमें आज की वीडियो में मैं आपको सिंधु घाटी सभ्यता के मोस्टली मोस्टली जो नगर नियोजन था उसके बारे में, बारे में बताऊंगा। इसके साथ साथ आपको जो सिंधु घाटी सभ्यता के जो लोग की सामाजिक दशा थी के साथ साथ जो धार्मिक दशा थी उन दोनों के बारे में बताऊंगा। तो मोस्टली इस वीडियो में आपको कंडीशन देखने के लिए मिलेगी वह नगर नियोजन और सामाजिक तथा धार्मिक विशेषताएं, इसके बारे में बताऊंगा। तो दोस्तों मैं इससे पहले पांच वीडियो बना चुका हूं, आप लोगों से गुजारिश है आप प्लीज जाकर के उन वीडियो को देख लीजिए, ताकि ये वीडियो अगर आप उन वीडियो को ठीक से देख लेते हैं तो ये वीडियो आपको बहुत ही सरल और संयोजित लगेगा। मैं दावे के साथ कह सकता हूं और मैं वादा भी है आपसे कि मेरी वीडियो से कोई भी क्वेश्चन बाहर नहीं जाएगा। आप कोई वनडे एग्जाम देते हैं, कोई भी एग्जाम देते हैं, sscgd से लेकर के पेट रेट जो भी एग्जाम देते हैं, आपको यहाँ से कोई कोई क्वेश्चन, कोई ना कोई क्वेश्चन आपको देखने के लिए मिल जाएगा। तो देख दोस्तों आइए इसका अध्ययन करते हैं। अध्ययन करने से पहले से आप लोगों से मेरी गुजारिश है कि आप मेरे चैनल को अधिक से अधिक दोस्तों के साथ शेयर करें, सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करते समय बेल आइकन को क्लिक कर लें, ऑल पे सेलेक्ट कर लें, ताकि मैं जो भी वीडियो बनाऊं उसका नोटिफिकेशन आपको तक पहुंच सके। इसके साथ साथ मैंने आपको दोस्तों ज्योग्राफी की काफ़ी वीडियो बना दी है, उसकी प्ले लिस्ट पड़ी हुई है, आप मेरे चैनल पर जाकर के प्ले लिस्ट सर्च कर लें तो आपको ज्योग्राफी की सारी क्लासें आपको लगभग मिल जाएगी। इसमें इंडियन ज्योग्राफी लगभग मैंने कंप्लीट कर दिया है। तो आइए इसका अध्ययन करते हैं। सिंधु घाटी सभ्यता, सिंधु घाटी सभ्यता में दोस्त मैं आज जो आपको बताने जा रहा हूँ वो मोस्टली नगर नियोजन, नगर नियोजन, सिंधु घाटी सभ्यता का नगर नियोजन कैसा था, कैसा था, उसके साथ साथ सामाजिक और धार्मिक नीति, इनकी धार्मिक नीति थी कैसी थी, इनके बारे में बताऊंगा। आज मैं आपको मेरी वीडियो में ये दोनों टॉपिक देखने के लिए मिल जाएंगे। तो देखिए आइए हम सबसे पहले नगर नियोजन के बारे में बताते हैं। किसके बारे में? नगर नियोजन के बारे में बताते हैं कि सिंधु घाटी सभ्यता के नगर कैसे थे, किस किस तरीके से थे। तो नगर नियोजन, आप हेडिंग बनाइए नगर नियोजन, नियोजन, नगर नियोजन कैसा था। दोस्तों मैं आपको बता चुका हूं कि सिंधु घाटी सभ्यता के जो नगर थे वो दो भागों में बटे हुए थे। इस तरीके से नगर थे वो दो भागों में बटे हुए थे। जो पूर्वी साइड का जो नगर होता था उसे नगर क्षेत्र कहते थे, और जो पश्चिमी साइड का जो नगर होता था इसे दुर्ग टीला कहते थे, दुर्ग या घड़ी टीला। सिंधु घाटी सभ्यता के में जो भी नगर थे वो दो भागों में बटे हुए थे। एक तो नगर क्षेत्र होता था जो पूर्वी साइड का होता था, ये पूर्वी साइड वाला उसे नगर क्षेत्र कहते थे, और दूसरा दुर्ग या घड़ी टीला कहते थे जो पश्चिमी साइड का होता था। इसके साथ देखेंगे दुर्ग नगर होता था, जो दुर्ग होता था वो नगर क्षेत्र से ऊंचे स्तर पर बसा हुआ होता था और इसका क्षेत्रफल नगर क्षेत्रफल नगर नगर क्षेत्र था, इसका क्षेत्रफल इसकी अपेक्षा बड़ा होता था। मतलब यह है कि यह ऊंचाई पर होता था, ऊंचाई पर जरूर होता था, लेकिन इससे यह छोटा होता था, यह बड़ा था, यह छोटा था। बताया जाता है कि दुर्ग क्षेत्र में उच्च वर्ग के लोग निवास करते थे, जैसे पुरोहित हैं, जैसे पुरोहित वर्ग है, पुरोहित वर्ग है, यह तो मैं सब बता चुका हूं। प्रशासक वर्ग है, वर्ग है, ये लोग इसमें निवास करते थे दुर्ग में। और जबकि जो नगर क्षेत्र था इसमें कृषक वर्ग मतलब किसान निवास करता था, जुलाहे निवास करते थे, इसके साथ व्यापारी वर्ग निवास करता था, सैनिक वर्ग निवास करता था, सैनिक वर्ग निवास करता था। मतलब यह है कि इसमें जो निम्न वर्ग के लोग थे वो लोग नगर क्षेत्र में निवास करते थे, निम्न वर्ग के लोग। और जो पुरोहित या प्रशासक वर्ग था वो दुर्ग या टीले में निवास करता था। ये हमेशा ऊंचे क्षेत्र में बसा हुआ था, ये नीचे क्षेत्र में बसा हुआ था। ये क्षेत्रफल बड़ा होता था, ये क्षेत्रफल में छोटा होता था। इसके बाद देखेंगे आप, आप मेरे साथ इस तरीके से लिख लें, जो दुर्ग होता था वो एक रक्षा प्राचीर से घिरा होता था, मतलब इसके चारों ओर दीवार होती थी इस तरीके से। सिंधु घाटी सभ्यता में जो दुर्ग नगर होता था वह एक रक्षा प्राचीर से घिरा होता था। इसकी जो बाहरी दीवार होती थी, दीवार वो पक्की ईंटों की बनी होती थी। किसकी बनी होती थी? पक्की ईंटों की बनी होती थी। और जो अंदर वाली दीवार होती थी, जो अंदर वाली दीवार होती थी, ये वाली अंदर वाली दीवार, वो कच्ची ईंटों की बनी होती थी। किसकी बनी होती थी? कच्ची ईंटों की बनी होती थी। देखिए मित्र, जो पश्चिमी दुर्ग या टीला होता था वो एक रक्षा प्राचीर से घिरा होता था, इसकी दीवार होती थी, बाहर की तरफ जो ईंटें लगाई गई थी वो पक्की ईंटें होती थी, अंदर की तरफ ईंटें लगाई गई थी वो कच्ची ईंटें होती थी। इसके साथ साथ देखेंगे आप कि बहुत से इसके बाद है कि जो दुर्ग टीला के साथ साथ नगर क्षेत्र भी एक रक्षा प्राचीर से घिरा हुआ है। इसके साथ देखेंगे कि सिंधु घाटी सभ्यता में ऐसे बहुत से स्थल, कुछ स्थल पाए गए जो दोनों मतलब दुर्ग और नगर दोनों रक्षा प्राचीर से घिरे हुए हैं। किससे घिरे हैं? दोनों रक्षा प्राचीर से से घिरे हैं। दोनों रक्षा प्राचीर से कौन कौन से घिरे हैं वो आपको बताता हूं मैं। इसका एक उदाहरण है kalibanga. kalibanga में जो उत्खनन उत्खनित कार्य किया गया है उसमें दुर्ग और नगर, याद रखिए मित्र, यहां से पीछे इसमें क्वेश्चन पूछा जाता है, ऐसा कौन सा स्थल है जो जिसके दुर्ग और नगर क्षेत्र दोनों दोनों अलग अलग दोनों अलग अलग रक्षा प्राचीर से घिरे हुए हैं। तो आप बता सकते हैं kalibanga. कैसे मित्र? अलग अलग है ये, ये भी अलग है घिरा है, ये भी अलग घिरा है, अलग अलग रक्षा प्राचीर से घिरा हुए हैं। तो इसका उदाहरण कौन सा कहां देखने को मिलता है मित्र? kalibanga मिलता है। kalibanga कहां पर? राजस्थान के हनुमानगढ़ जिले में है। अब बहुत से स्थल ऐसे मिले हैं मित्र कि आप इसे नोट करते जाए मेरे साथ। बहुत से स्थल ऐसे हैं मित्र कि नगर क्षेत्र और दुर्ग नगर दोनों एक ही रक्षा प्राचीर से घिरे हैं। सिंधु घाटी सभ्यता में कुछ स्थल ऐसे हैं जो एक ही रक्षा प्राचीर से घिरे हैं। किससे मित्र? एक ही रक्षा प्राचीर से। पहला तो ऐसा था जो अलग अलग थे, वो kalibanga था, और दूसरा स्थान ऐसा है जो एक ही रक्षा प्राचीर से दोनों नगर घिरे हुए हैं। तो उसमें कौन कौन से हैं? एक ही रक्षा प्राचीर से प्राचीर से कौन कौन से मित्र आप नोट कर लीजिए। एक तो lothal है, कौन सा? lothal पूछा जाता है मित्र, और दूसरा है मित्र चन्हूदड़ो, चन्हूदड़ो। ये दो स्थल ऐसे हैं जो एक ही रक्षा प्राचीर से घिरे हैं। ये एग्जाम में पूछे जाते हैं, मतलब कंसेप्ट ऑफ फैक्ट के रूप में पूछे जाते हैं। यदि आप इनको ठीक तरीके से एक दो बार लगेंगे देख लेंगे, यद्यपि ये चैप्टर आपको थोड़ा सा फैक्चुअल लगेगा, लेकिन आप दो से तीन बार इस वीडियो को देखेंगे तो मैं जानता हूं कि ये सारे कंसेप्ट आपके क्लियर हो जाएंगे। एक ही रक्षा प्राचीर से कौन से कौन से घिरे हैं? lothal और चन्हूदड़ो। lothal और चन्हूदड़ो एक ही रक्षा प्राचीर से घिरे हुए सिंधु घाटी सभ्यता के दो स्थान हैं। इसके बाद देखेंगे, सॉरी सुतकेंडोर है मित्र, ये चलो lothal का सुतकेंडोर है, ये कौन सा है? सुतकेंडोर है। lothal और सुतकेंडोर है जो एक ही रक्षा प्राचीर से घिरे हुए हैं। इसके बाद हम देखेंगे कि बहुत से एक स्थल ऐसा है जो जहां पर कोई भी रक्षा प्राचीर नहीं है, जहां पर कोई भी रक्षा प्राचीर नहीं है। सिंधु घाटी सभ्यता का एक ऐसा स्थल है जहां पर कोई भी रक्षा प्राचीर नहीं, दोनों ओपन है, दोनों खुले हुए हैं, जैसे इसमें ये खुले हुए हैं, इसी तरीके से दुर्गनगर और नगर क्षेत्र दोनों खुली अवस्था में कोई रक्षा प्राचीर नहीं है। तो आप लिख सकते हैं वो स्थान कौन सा है, वो है आपका चन्हूदड़ो।
चन्हूदड़ो में कोई रक्षा प्राचीर नहीं है, नहीं है। ये फैक्ट के रूप पूछा जाता है। आप ये बताइए कौन सा स्थल है जो जिसके दोनों नगर, दुर्ग नगर और अच्छा नगर क्षेत्र किसी भी रक्षा प्राचीर से नहीं गिरे, तो आप बता सकते हैं चन्हूदड़ो। क्या बता सकते हैं मतलब? चन्हूदड़ो। इसके बाद देखेंगे कि एक स्थल ऐसा है, एक स्थल ऐसा है जिस जो तीन भागों में बटा हुआ है, इसे मध्य नगर कहते हैं। क्या कहते हैं? मध्य नगर। सिंधु घाटी सभ्यता का एक ऐसा स्थल पाया गया है, एक ऐसा नगर पाया गया है जो तीन भागों में बटा हुआ है, शेष दो बटे हुए, ये तीन भागों में बटा हुआ है। ये आपका कौन सा है? dholavira. कौन सा है मित्र? dholavira, गुजरात में है ये। देखिए dholavira एक ऐसा स्थल है जो तीन भागों में बटा हुआ है। ये क्लियर हो गया, ये आपको क्लियर हो गया कि dholavira एक ऐसा स्थल है जो तीन भागों में बटा हुआ है, दुर्ग या टीला, घड़ी नगर, घड़ी टीला, मध्य नगर और नगर क्षेत्र, ये तीन भागों में बटा हुआ है। ये कौन सा है? dholavira है। ये गुजरात में है। कहां पर मित्र? गुजरात में है। ये आपको क्लियर हो गया। इसके बाद देखेंगे जो नगर होते थे, होते थे उसमें सड़कें कैसी होती थी। जो नगर होते थे उसमें सड़कें, जैसे ये नगर है, ये मित्र नगर है, इसमें जो सड़कें होती थी वो एक दूसरे को समकोण पर काटती थी। किस पर काटती थी? समकोण पर काटती थी। तो आप लिख बता सकते हैं, लिख सकते हैं कि सड़कें एक दूसरे को समकोण पर काटती थी, एक दूसरे को समकोण पर काटती थी। देखिए जो mohenjo daro स्थल है, कौन सा? mohenjo daro स्थल है, वहां पर पक्की सड़क के साक्ष्य मिले हैं। किसके? पक्की सड़क के साक्ष्य मिले हैं mohenjo daro, जिसे राजपथ कहा गया है। क्या कहा गया है? राजपथ कहा गया है। mohenjo daro में जो सड़क है उसे राजपथ कहा गया है। क्या कहा गया है? राजपथ। अगर पूछा जाता है राजपथ कहां से मिला है तो आप बता सकते हैं mohenjo daro से। और यह राजपथ 10 मीटर चौड़ा था, पक्का था। कैसा था? पक्का था। ये mohenjo daro से प्राप्त एक स्थल है, वो सॉरी mohenjo daro से राजपथ प्राप्त हुआ है तो 10 मीटर चौड़ा है और पक्का है। मतलब mohenjo daro से पक्की सड़क के साक्ष्य मिले हैं, जिसे उसमें क्या कहा गया है? राजपथ कहा गया है। और जो सड़कें होती थी, जो सड़कें होती थी वो मोस्टली देखा जाए सड़कें अन्य स्थानों पर देखा जाए सड़कें 2.6 मीटर से लेकर के 3.7 मीटर तक होती थी, चौड़ी होती थी। जो नगर होते थे सिंधु घाटी सभ्यता के, उसमें सड़कें 2.6 मीटर से लेकर के 3.7 मीटर तक चौड़ी होती थी। इसके बाद देखेंगे जो गलियां होती थी, जब गलियां देखी जाए, गलियां 1.8 मीटर तक चौड़ी होती थी। गलियां कितनी होती थी? जैसे अन्य इसमें जो अंदर गलियां थी वो 1.8 मीटर तक चौड़ी होती थी। और जो नगर होते थे मित्र, ये जो नगर होते थे, ये नगर आयताकार या वर्गाकार होते थे। नगर कैसे होते थे? आयताकार होते थे और वर्गाकार होते थे। एक बार फिर देखिए, नगर की आकृति कैसी होती थी, चाहे वो दुर्ग नगर रहा हो या फिर नगर क्षेत्र रहा हो, उसकी आकृति आयताकार होती थी या वर्गाकार होती थी। इसमें जो सड़कें होती थी वो एक दूसरे को समकोण पर काटती थी। कैसे काटती थी? एक दूसरे को समकोण पर काटती थी। इसके साथ साथ mohenjo daro में एक सड़क मिली है जो 10 मीटर चौड़ी है। कितनी है? 10 मीटर चौड़ी है। उस सड़क को राजपथ कहा गया है और यह राजपथ कैसा है? पक्का है, बना हुआ है। कैसा बना हुआ है? पक्का बना हुआ है। शेष अन्य स्थलों पर देखेंगे तो सड़कें 2.6 मीटर से लेकर के 3.7 मीटर तक चौड़ी होती थी, जबकि इसी नगर में जो गलियां होती थी वो 1.8 मीटर तक चौड़ी पाई गई है। यह आपको क्लियर हो गया। इसके बाद देखेंगे कि जो नगर होते थे, नगर होते थे वे ग्रेड व जालनुमा होते थे। कैसे होते थे? ग्रेड व जालनुमा। जैसे ये इस तरीके से ग्रेड व जालनुमा होते थे, इस तरीके से ग्रेड व जालनुमा होते थे। तो आप बता सकते हैं नगर ग्रेड व जालनुमा होते थे। आपको मैप से ही लग रहा होगा कि नगर कैसे होते थे, ग्रेड व जालनुमा होते थे। इसके साथ देखेंगे कि जो नगर थे उसमें इस तरह गलियां होती थी, इस तरह गलियां होती थी, इस तरीके से नगर होते थे, उसमें इस तरह गलियां होती थी और इस तरह गलियां होती थी मित्र। और जो घर होते थे, घर के जो दरवाजे होते थे, जैसे मान के चलिए ये घर है, ये घर है, ये घर है, घर का दरवाजा गलियों की तरफ होता था। किधर होता था? गलियों की तरफ होता था। तो आप नोट कर लिख सकते हैं कि घर का दरवाजा गलियों की तरफ खुलता था।
खुलता था। घर का दरवाजा गलियों की तरफ खुलता था और पूर्व दिशा की ओर उस घर में एक जंगला लगा होता था ताकि प्रकाश घर के अंदर आ सके। लेकिन मित्र घर का, घर का दरवाजा गलियों की तरफ खुलता था। इसका एक अपवाद है, इसका एक अपवाद है कि जो lothal स्थल है, कौन सा lothal स्थल है, lothal स्थल से ये दरवाजे थे वो गलियों की तरफ ना खुल करके मुख्य सड़क की तरफ खुलते थे। घर के दरवाजे, घर के दरवाजे गली की तरफ ना खुल करके, ना खुलकर सड़क की ओर खुलते थे, सड़क की ओर खुलते थे। ये मित्र पूछा गया क्वेश्चन है, आप इसको याद रखिए कि ऐसा कौन सा स्थल था जिसके दरवाजे गलियों की ओर ना खुल करके सड़क की ओर खुलते थे। तो आप बता सकते हैं lothal, गुजरात में जो lothal है भगवान नदी के तट पर, वो उसके दरवाजे मोस्टली सड़क की ओर, सड़क की ओर खुलते थे। जबकि शेष जो अन्य स्थल है, चाहे mohenjo daro हुआ, हड़प्पा हुआ, kalibanga हुआ, कोई भी स्थल हुआ, चन्हूदड़ो हुआ, उसके जो स्थल थे वो मोस्टली गलियों की तरफ उनके दरवाजे खुलते थे। इसे आप नोट कर लें, इसे आप नोट कर लें मित्र, स्क्रीनशॉट ले लें इसका, इसका स्क्रीनशॉट ले लें मित्र। इसके बाद देखिए नगर नियोजन में ही जैसे घर होता था, जैसे मान के चलिए ये ग्रेड नुमा पद्धति है, देखिए इसमें ये गली है, क्या है, गली है ये। इसके बाद इसके जो चारों तरफ इस तरीके से ये सड़क है, ये क्या है मित्र, सड़क है, ये इधर सड़क है, ये सड़क है और ये गली है। ये क्या है, ब्लू से मैं दिखाया वो गली है। mohenjo daro में, सॉरी सिंधु घाटी सभ्यता में केवल lothal एक स्थल ऐसा है जिसका दरवाजा सड़क की तरफ खुला हुआ है, शेष के दरवाजे आपको देखने के लिए मिलेंगे वो गली की तरफ खुले हुए थे। पॉइंट क्लियर हुआ आपको। इसके बाद जो दरवाजा होता था, ये दरवाजा है, दरवाजे के ये दरवाजा है ये वाला, देखिएगा आप, ये दरवाजा है, दरवाजे के जस्ट सामने इस तरीके से एक दीवार होती थी। क्या होती थी? दीवार। जैसे ये दरवाजा है, दरवाजा के जस्ट सामने एक दीवार होती थी ताकि घर के अंदर जो भी क्रिया प्रतिक्रिया हो वो बाहर का व्यक्ति कोई देख ना पाए। मतलब यह है, इस दीवार से क्या होता था कि यदि कोई रात गली से निकल के जा रहा है तो उस दीवार के माध्यम से, दीवार से अंदर जो भी क्रिया प्रतिक्रिया होती थी, घरेलू क्रियाएं, वो किसी को दिखाई न दे। तो इसके जस्ट सामने क्या होती थी? दीवार होती थी। और इस दीवार के पास से होकर के इस तरह से रास्ता होता था, इस तरह रास्ता होता था, इस तरह से रास्ता होता था। और इसके पास जस्ट, इसके पास इस तरीके से एक आंगन होता था। ये क्या है मित्र? आंगन है, प्रांगण है। क्या होता था ये? ये आंगन होता था। ये घर है, घर के अंदर ये दरवाजा है, गली की तरफ खुला हुआ है, इसके जस्ट सामने दीवार है, दीवार के जस्ट पास में क्या होता था? एक आंगन होता था। और इसी के पास है मित्र, यहां पर एक प्रत्येक घर में, सिंधु घाटी सभ्यता के प्रत्येक घर में कुआं होता था। क्या होता था? कुआं। और यहीं पर कुआं के पास में ही एक स्नानागार होता था। क्या होता था? स्नानागार होता था। इसके पास में कुआं होता था, कुएं के पास में स्नानागार होता था। और यहीं पर एक रसोई होती थी। क्या होती थी? प्रत्येक घर में एक रसोई होती थी, जिसे आधुनिक किचन कहते हैं, रसोई होती थी। इसके बाद देखते हैं कि इस तरीके से जाने के बाद इस तरीके से सीढ़ियां होती थी, ऊपर छत पे जाने के लिए सीढ़ियां होती थी। इनसे स्पष्ट होता है कि मकान जो होते थे एक, एक से अधिक मंजिल के होते थे, होते थे। मतलब जो घर होते थे, घर एक से अधिक मंजिल के होते थे, एक से अधिक मंजिल के होते थे। ये आपको क्लियर हो गया। यहां पर इस तरह सीढ़ियां होती थी दोनों तरफ, और सीढ़ियों के माध्यम से छत पे जा सकते थे। वहां पर और भी मकान मतलब कमरे बने हुए होते थे, और एक मकान में एक से अधिक, एक मकान में एक से अधिक कमरे होते थे। एक मकान में एक से अधिक कमरे होते थे। इस तरीके से कमरे थे, इस तरीके से कमरे होते थे।
एक मकान में एक से अधिक कमरे होते थे और यह मकान एक से अधिक मंजिल का होता था, दो से तीन मंजिल का होता था। इस तरीके से जो नगर व्यवस्था थी सिंधु घाटी सभ्यता की ऐसी थी। मतलब हम देखते हैं जो आधुनिक आज वर्तमान समय में जिस तरीके से अपने नगर होते हैं, उसी तरीके से हमारे जो प्राचीन सभ्यता थी वो इसी तरीके की थी। मतलब हमारा देश देखा जाए उस समय कितना विकसित हो गया था। तो मैंने आपको बताया नगर नियोजन, ये मित्र आपको क्या बताया मैंने, नगर नियोजन बताया। अब इसके बाद देखिएगा, नगर नियोजन के बाद मैं आपको बताऊंगा सामाजिक और धार्मिक व्यवस्था। सामाजिक और धार्मिक व्यवस्था। आप मेरे साथ कॉपी और पेंसिल लेकर के बैठे, मैं जो बताऊं उसको नोट करते जाएं, यहां से कोई भी क्वेश्चन बाहर नहीं जाएगा मित्र। अगला टॉपिक है, इसी में पॉइंट है सामाजिक एवं धार्मिक व्यवस्था। एवं धार्मिक व्यवस्था व्यवस्था। आप भी मेरे साथ इस तरीके से हेडिंग डाल लें। धार्मिक एवं सामाजिक व्यवस्था हम लोग देखेंगे, क्या क्या चीज देख, देखेंगे। पहले सामाजिक व्यवस्था देखते हैं, क्या देखते हैं, सामाजिक व्यवस्था। सामाजिक व्यवस्था हम देखेंगे सबसे पहले सामाजिक व्यवस्था में देखेंगे सिंधु घाटी सभ्यता का समाज कैसा था। सबसे पहले क्या देखेंगे, समाज कैसा था। उसके बाद देखेंगे समाज में स्त्रियों की दशा क्या थी, स्त्रियों की दशा क्या थी, पितात्मक समाज था, मात्रात्मक समाज था, कैसा समाज था। उसके बाद देखेंगे कि इनके आभूषण कैसे थे। उसके बाद देखेंगे मनोरंजन के साधन कौन कौन से थे, मनोरंजन के साधन कौन कौन से थे। उसके बाद देखेंगे इसका खान पान कैसा था, शाकाहारी थे या मांसाहारी थे, किस प्रकार के व्यक्ति थे। तो सामाजिक व्यवस्था में देखते हैं समाज कैसा था, इन टॉपिक का अध्ययन करेंगे। स्त्रियों की दशा कैसी थी, आभूषण कैसे पहनते थे, कौन सी धातु का प्रयोग करते थे, इनका मनोरंजन के साधन क्या थे और इनका खान पान शाकाहारी था या मांसाहारी था, इसके बारे में हम लोग देखेंगे। तो सबसे पहले आप देखिए समाज। सबसे पहले क्या देखेंगे हम, समाज। सबसे पहले देखेंगे समाज। समाज मोस्टली देखा जाए मित्र तो तीन भागों में बटा हुआ था। सिंधु घाटी सभ्यता का समाज तीन भागों में बटा हुआ था। सबसे पहले श्रेष्ठ वर्ग था, श्रेष्ठ वर्ग में देखेंगे जैसे पुरोहित, पुरोहित वर्ग जो दुर्ग में निवास करते थे या घड़ी में निवास करते थे उसे पुरोहित कहा जाता था। यह श्रेष्ठ वर्ग था। इसके बाद जो वर्ग था उसे मध्यम वर्ग कहते थे। मध्यम वर्ग में आप देखेंगे तो प्रशासक, सैनिक, व्यापारी, कृषक, जुलाहे, शिल्पकार, ये लोग निवास करते थे। मध्यम वर्ग में आपके कौन सा वर्ग था? प्रशासक वर्ग था, सैनिक वर्ग था, व्यापारी वर्ग था, कृषक वर्ग था, जुलाहे थे, शिल्पकार था। यह आपका मध्यम वर्ग था। समाज सिंधु घाटी सभ्यता का तीन भागों में बटा हुआ था। इसके बाद जो निम्न वर्ग था, तीसरा वर्ग था, वो कमजोर या निम्न वर्ग था। निम्न वर्ग, निम्न वर्ग में देखेंगे इसमें दास थे। कौन थे? दास थे, मजदूर थे। ये निम्न वर्ग था, ये निम्न वर्ग था। इसके बाद देखेंगे कि जो मध्यम वर्ग और निम्न वर्ग ये नगर क्षेत्र में निवास करता था, नगर क्षेत्र में निवास करता था। जो मध्यम और निम्न वर्ग था वो मध्यम और निम्न वर्ग था वो नगर क्षेत्र में निवास करते करता था, और जो श्रेष्ठ वर्ग था वो दुर्ग क्षेत्र में निवास करता था, ये दुर्ग क्षेत्र में निवास करता था। तो समाज मोस्टली तीन भागों में बटा हुआ था। एक श्रेष्ठ वर्ग था जिसमें पुरोहित वर्ग था, ये दुर्ग क्षेत्र में निवास करता था। मध्यम वर्ग में प्रशासक था, सैनिक था, व्यापारी थे, कृषक थे, जुलाहे थे, शिल्पकार थे, ये मोस्टली मध्यम वर्ग में निवास करता था। और निम्न या कमजोर वर्ग था उसमें दास थे और मजदूर थे, ये आपका निम्न वर्ग था। और ये मध्यम और निम्न वर्ग नगर क्षेत्र में निवास करता था। किसमें? नगर क्षेत्र में निवास करता था। आप इसका स्क्रीनशॉट ले लें, आप इसका स्क्रीनशॉट ले लें मित्र। अच्छा, सिंधु घाटी सभ्यता में चार प्रजाति के लोग निवास करते थे, चार प्रजाति के लोग निवास करते थे, के लोग निवास करते थे। सिंधु घाटी सभ्यता में चार प्रजाति के लोग निवास करते थे। सबसे पहले आल्पाइन, सबसे पहले कौन से थे? आल्पाइन थे। आप ज्योग्राफी पढ़ेंगे तो उसमें बताएंगे आल्पाइन व्यक्ति कैसे कैसे होते थे, उनकी नाक कैसी होती थी, ये जबड़ा कैसा होता था, ये माथा आगे निकला हुआ होता था, हाइट कितनी होती थी, इन सब के बारे में आप पढ़ेंगे। उसके बाद नंबर दो पे आते थे भूमध्य सागरीय, भूमध्य सागरीय प्रजाति के जो लोग थे वो निवास करते थे। सिंधु घाटी सभ्यता में अगर चार प्रजाति पूछी जाती है कि इनमें सबसे अधिक किस प्रजाति के वर्ग के लोग निवास करते थे, तो आप बता से, बता सकते हैं कि भूमध्य सागरीय प्रजाति के लोग सबसे अधिक थे, सबसे अधिक जनसंख्या में, जनसंख्या में सबसे अधिक थे। कौन थे? भूमध्य सागरीय प्रजाति के लोग थे। चार प्रजाति के लोग निवास करते थे, एक तो अल्पाइन थी, दूसरी भूमध्य सागरी थी, जिनकी संख्या सबसे अधिक थी, इनकी संख्या सबसे अधिक थी। उसके बाद देखेंगे प्रोटो आस्ट्रलाइट, प्रोटो आस्ट्रलाइट प्रजाति के लोग थे, प्रोटो आस्ट्रलाइट प्रजाति के लोग थे। उसके बाद चौथे नंबर पर मोनोलाइट प्रजाति के लोग थे, मोनोलाइट, मोनोलाइट प्रजाति के लोग थे। इसमें सबसे कम जो संख्या थी वो मोनोलाइट प्रजाति के लोगों की थी। सबसे कम जो जनसंख्या थी वो मोनोलाइट प्रजाति की थी, जबकि सबसे अधिक थी वो भूमध्य सागर प्रजाति के लोगों की थी। आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। अब देखेंगे स्त्रियों की दशा कैसी थी सिंधु घाटी सभ्यता में, स्त्रियों की दशा कैसी थी, स्त्रियों की दशा कैसी थी। दोस्तों आप लोगों से गुजारिश है, प्लीज आप मेरे चैनल को अपने दोस्तों के साथ अधिक से अधिक शेयर जरूर करें, सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट्स करें और मुझे ये बताने का प्रयास करें कि मेरा जो पढ़ाई है आपको समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है। मैंने अपना स्तर है वो छोटे स्तर से शुरू किया है और मैं चाहता हूँ अगर आप लोगों का सहयोग रहा तो इसे बहुत ऊंचाई तक ले जाऊंगा, ये मेरा वादा है आपसे। तो दोस्तों देखिए, अब देखेंगे हम स्त्रियों की दशा, सामाजिक स्थिति में क्या देखेंगे, स्त्रियों की दशा, स्त्रियों की दशा कैसी थी। देखिए स्त्रियों की दशा में देखेंगे सिंधु घाटी सभ्यता का जो समाज था वो मातृसत्तात्मक था। समाज कैसा था? मातृसत्तात्मक था। कैसे कह सकते हैं हम लोग? क्योंकि इसलिए कह सकते हैं कि सबसे अधिक, सबसे अधिक स्त्रियों की, सर्वाधिक स्त्रियों की, की मूर्ति मिली है, की मूर्तियां मिली है, सर्वाधिक स्त्रियों की मूर्तियां मिली हैं। इससे स्पष्ट होता है कि मां समाज कैसा था, मातृसत्तात्मक था। एक स्थल है हड़प्पा स्थल, हड़प्पा से स्थल से पता चलता है कि एक मूर्ति मिली है, उस मूर्ति वह स्त्री की मूर्ति है, उस स्त्री के मूर्ति से एक गर्भ से निकलता हुआ पौधा दिखाया गया है। स्त्री के गर्भ से निकलता हुआ पौधा, पौधा स्त्री के गर्भ से निकलता हुआ पौधा की जो मूर्ति एक मुहर मिली है, मूर्ति मिली है, वो हड़प्पा स्थल से मिली है। कहां से मिली है? हड़प्पा स्थल से मिली है। इससे स्पष्ट ये होता है कि जो स्त्रियां थी, जो स्त्रियां थी वह शक्ति और उर्वरक, उर्वरक की सूचक थी, शक्ति की और उर्वरक की, उपजाऊ की सूचक थी। hadappa sabhyata का समाज था वो मातृसत्तात्मक था। इससे स्पष्ट होता है कि जो अनेक संख्या में स्त्रियों की मूर्ति मिली है, एक हड़प्पा से एक मूर्ति मिली है जिसपे एक स्त्री के गर्भ से निकलता हुआ पौधा दिखाया गया है, निकलता हुआ पौधा दिखाया गया है। आप इसे नोट कर लीजिए, एक मिनट। स्त्री गर्भ से निकलता हुआ पौधा दिखाया गया है। इसके साथ देखेंगे मातृ देवी की मूर्ति मिली है मित्र, किसकी? मातृ देवी की मूर्ति मिली है, मातृ देवी की मूर्ति भी मिली हुई है। इसके साथ साथ हम देखते हैं मातृसत्तात्मक समाज तो था ही, लेकिन स्त्रियों की दशा इतनी अच्छी भी नहीं थी, क्योंकि हमें सती प्रथा के साथ मिलते हैं। किसके? सती प्रथा के साथ मिलते हैं। सती प्रथा के साथ कहां से मिलते हैं मित्र? तो आप देखेंगे kalibanga और lothal, kalibanga और lothal से हमें सती प्रथा के साक्ष्य मिलते हैं। kalibanga और lothal से हमें सती प्रथा के साक्ष्य मिलते हैं। तो स्त्रियों की दशा, मतलब मेरा यह है कि समाज था वो मातृसत्तात्मक था, स्त्रियों की दशा अच्छी थी, लेकिन हमें सती प्रथा के साक्ष्य मिलते हैं वो kalibanga और lothal से सती प्रथा के हमें साक्ष्य मिलते हैं। और खानपान में देखा जाए, खानपान में अगर हम देखें तो यहां के लोग शाकाहारी और मांसाहारी दोनों प्रकार के थे, दोनों प्रकार के थे, क्योंकि हमें अन्य अनेक स्थलों से जौ, गेहूं, बाजरा, सरसों, चावल, भूसी, इनके सबके साक्ष्य मिले हैं। तो इससे स्पष्ट होता है कि ये लोग शाकाहारी थे। इसके साथ साथ देखें तो एक स्थल है संगोल, उत्तर प्रदेश का संगोल संगों से जानवरों की हड्डियां मिली हैं, इससे स्पष्ट होता है कि लोग मांसाहारी थे। जानवरों की हड्डियां की हड्डियां मिली हैं, जिससे यह स्पष्ट होता है कि यहां के लोग मांसाहारी भी थे। कैसे थे? मांसाहारी भी थे। उसके बाद देखेंगे इनका वेशभूषा कैसा था। आप इन्हें स्क्रीनशॉट, आप स्क्रीनशॉट ले लिया करें मेरे साथ, जब मैं हटता हूं तब देखिएगा इनका वेशभूषा कैसा था, इनका वेशभूषा कैसा था। मित्र, वेशभूषा में ये सूती कपड़े ही पहनते थे, सूती कपड़े ही पहनते थे और ऊनी कपड़े ही पहनते थे, दोनों प्रकार के कपड़े पहनते थे। सूती कपड़े में सूती कपड़े ही पहनते थे और ऊनी कपड़े ही पहनते थे और आभूषण ही पहनते थे। हम एक साथ देखते चलेंगे, आभूषण पहनते थे। सूती कपड़ों में देखा जाए तो मित्र यहां के लोग, यहां के लोग कपास की खेती जानते थे, क्योंकि mohenjo daro से हम कह सकते हैं mohenjo daro से, से सूती कपड़ा प्राप्त हुआ है, सूती कपड़ा प्राप्त हुआ है। इसके साथ साथ देखेंगे अगले पॉइंट में, इसी mohenjo daro से एक योगी, योगी की मुद्रा प्राप्त हुई है, जो रंगीन या तीन पत्तियां, तीन पत्तियां शाल या चादर ओढ़े हुए हैं, ओढ़े हुए हैं। मित्र, योगी की मुद्रा में एक व्यक्ति है, वो एक इस तरीके से एक साल या चादर ओढ़े हुए, उसकी जो चादर है उस पर तीन पत्तियां छपी हुई है। इससे स्पष्ट होता है कि ये लोग रंगाई का भी काम जानते थे, ऊनी कपड़े पहनते थे। अब आभूषणों में देखेंगे, आभूषणों में देखा जाए मित्र, जो गरीब लोग होते थे वो शंख, सीप, मिट्टी के आभूषण बनाकर पहनते थे। स्त्रियां क्या करती थी कि जो गरीब महिला होती थी सिंधु घाटी सभ्यता में, वो शंख, सीप और मिट्टी की बने हुए आभूषण पहनते थे। जबकि अमीर लोग होते थे, अमीर लोग होते थे वो सोना, चांदी, हाथी दांत के बने हुए आभूषण पहनती थी। अमीर लोग होते थे वो सोना चांदी हाथी दांत के बने हुए आभूषण पहनते थे, क्योंकि जो चन्हूदड़ो है, क्या चन्हूदड़ो है, चन्हूदड़ो से मेकअप बॉक्स प्राप्त हुआ है। क्या प्राप्त हुआ है? मेकअप बॉक्स, बॉक्स प्राप्त हुआ है। हड़प्पा से काजल प्राप्त हुआ है, हड़प्पा से काजल प्राप्त हुआ है। और mohenjo daro से, mohenjo daro से मित्र देखा जाए तो चांदी की, की अंडाकार चूड़ियाँ प्राप्त हुई है, चांदी की अंडाकार चूड़ियाँ प्राप्त हुई है। तो वेशभूषा में ये लोग कपड़े पहनते थे, सूती और ऊनी दोनों प्रकार के कपड़े पहनते थे, कढ़ाईदार कपड़े पहनने के साथ मिले हैं। आभूषणों में गरीब महिलाएँ शंख, सीप और मिट्टी के आभूषण पहनती थी। अमीर लोग सोना चांदी और हाथ दांत के पहनते थे। चन्हूदड़ो से मेकअप बॉक्स प्राप्त हुआ, हड़प्पा से काजल के साथ प्राप्त हुए हैं और mohenjo daro से चांदी की अंडाकार चूड़ियाँ प्राप्त हुई है। यह पूछा गया क्वेश्चन है मित्र, mohenjo daro वाला, आप इसे नोट कर लीजिए। अब हम लोग देखेंगे मनोरंजन के साधन। मनोरंजन के साधन, मनोरंजन के साधन, मनोरंजन के साधन में देखें तो सिंधु घाटी सभ्यता के लोग ढोल बजाना भी जानते थे, पशु पक्षियों को लड़ाना, पशु पक्षियों को लड़ाना भी जानते थे, ढोल बजाना भी जानते थे, शिकार करना, मछली पकड़ना, मछली पकड़ना, चौपड़ या पासा, चौपड़ या पासा, पासा खेलना, ये इनके मनोरंजन के साधन थे। ये इनके मनो, ढोल बजाना, ढोल या मजीरा बजाना, पशु पक्षियों को लड़ाना आपस में, शिकार करना, मछली पकड़ना, चौपड़ या पासा खेलना सिंधु घाटी सभ्यता के मनोरंजन के साधन थे। आप इसका स्क्रीनशॉट ले लें। अब देखिए धार्मिक नीति, इन लोगों की धार्मिक नीति कैसी थी। ये मैंने आपको सामाजिक नीति बताई, अब मैं आपको बताऊँगा धार्मिक नीति। इन लोगों की धार्मिक नीति क्या थी।
धार्मिक नीति में ये पूजा करते थे। क्या करते थे? पूजा पाठ करते थे। पूजा किस किस की करते थे? पशुपति शिव की पूजा के साक्ष्य मिले हैं, मातृ देवी की पूजा के पास साक्ष्य मिले हैं। पशुपति शिव की पूजा करते थे, मातृ देवी की पूजा करते थे, क्योंकि mohenjo daro से, क्योंकि mohenjo daro से ये कहां से प्राप्त हुई है? mohenjo daro से। mohenjo daro से पशुपति शिव की प्राप्त मूर्ति, पशुपति शिव की मोहर प्राप्त हुई है। mohenjo daro को से पशुपति शिव की मोहर प्राप्त हुई है। और इसे जो खोजा है, इसे जो खोजा गया है, इसे खोजा था, पशुपति शिव की जो मूर्ति है इसे खोजा था, वो आर्नेस्ट मैके ने खोजा था। आर्नेस्ट मैके ने खोजा था। और इसका जो नामकरण किया है, जो नामकरण किया है वो सर जॉन मार्शल ने किया है। किसने किया है? सर जॉन मार्शल ने। मोहन, mohenjo daro से पशुपति शिव की मोहर प्राप्त हुई है। इसको जो खोजा था वो आर्नेस्ट मैके ने खोजा है और इसका नामकरण किया है वो सर जॉन मार्शल ने किया है। ये पूछा गया क्वेश्चन है, फैक्ट और कंसेप्ट दोनों के रूप में पूछे क्वेश्चन है, आप इनको याद रखेंगे। जो पशुपति शिव की मूर्ति है इसकी कुछ मित्र विशेषता है। आप मेरे साथ इस तरीके से एक मोहर है, इस तरीके से मैप बना रहे हैं एक आयताकार। मान के चलिए ये पशुपति शिव है, ये क्या है? पशुपति शिव है, ये पशुपति शिव है आपके, ये पशुपति शिव की मोहर है। इनकी कुछ एक विशेषता है, इनका ये वाला दायां वाला हाथ है, ये दायां हाथ है और ये बायां हाथ है। तो इनके दाएं तरफ, किधर मित्र? दाएं तरफ, इनके दाएं तरफ हाथी और बाघ मिला है, बाघ का चित्र अंकित है, हाथी और बाघ का, का चित्र अंकित है, मतलब दाएं तरफ, राइट हैंड की तरफ। दाएं तरफ क्या है इनका? हाथी और बाघ इनके दाएं तरफ है, और गेड़ा और भैंसा, गेड़ा और भैंसा ये इनके बाईं तरफ है। किधर है मित्र? बाईं तरफ है, ये बाईं तरफ है। बाईं तरफ क्या है? गेड़ा और भैंसा है। दाईं तरफ हाथी और बाघ है। और नीचे इस तरीके से नीचे दो हिरन दिखाई गई। क्या दिखाएं? दो हिरन के चित्र दिखाए गए। ये पूछा जाता है कि पशुपति शिव है, इसके इनके दाईं तरफ कौन है, बाईं तरफ कौन है, नीचे कौन है। आप इनको याद रखें, हाथी और बाघ आपके दाईं तरफ है, हाथी और बाघ ये दोनों खूंखार जानवर हैं तो सीधे तरफ होंगे, और जो कमजोर हाथ है लेफ्ट वाला वो उधर गेड़ा और भैंसा है। तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए।
इसके बाद देखेंगे धार्मिक व्यवस्था में एक सींग वाले वृषल, वृषल के पूजा के साथ मिलते हैं। वृषल मतलब बैल, एक सींग वाले वाले वृषल पूजा के साक्ष्य मिलते हैं। इसके बाद देखेंगे नाग पूजा के, के साक्ष्य मिलते हैं, वृक्ष पूजा के साक्ष्य मिलते हैं, जल पूजा के साक्ष्य मिलते हैं, जल पूजा के साक्ष्य मिलते हैं, अग्नि पूजा के साक्ष्य मिलते हैं, अग्नि पूजा के साक्ष्य मिलते हैं, क्योंकि अनेक स्थानों से अग्निकुंड प्राप्त हुए हैं, अग्नि पूजा के साक्ष्य मिलते हैं। जो वृषल पूजा थी ये वाली, इसके साक्ष्य मोस्टली mohenjo daro से प्राप्त हुए हैं, mohenjo daro से इसके साक्ष्य प्राप्त हुए हैं मित्र। तो ये मैंने आपको इसमें नगर नियोजन और सामाजिक तथा धार्मिक नीति के बारे में बताया, सिंधु घाटी सभ्यता के लोगों के लोगों की कैसी धार्मिक नीति थी, कैसे नगर नियोजन था। दोस्तों अब इसका लास्ट वीडियो है, एक लास्ट वीडियो और बताऊंगा सातवें नंबर का। इसमें सिंधु घाटी सभ्यता लगभग पूर्णतः समाप्त हो जाएगी। यदि आप ठीक से दो से तीन बार इन सब वीडियो को देख लेते हैं तो मुझे विश्वास है कोई भी क्वेश्चन इसका बाहर नहीं जाएगा, ये मेरा दावा भी है। लेकिन आप लोगों से गुजारिश है, मेरी विनम्र निवेदन है आपसे कि आप मेरे चैनल को अधिक से अधिक दोस्तों के साथ शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, कमेंट्स करिए। आज के लिए इतना ही। जय जय हिंद, जय भारत।